संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद तथा अनुसूचियां थीं? तो उस समय जो है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थीं। वर्तमान समय में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो वर्तमान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं। वर्तमान में भारतीय संविधान में धाराओं की कुल संख्या है तो तीन सौ पंचानवे धाराएं हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? तो अनुच्छेद एक में जो है दिया गया है। संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो राज्यों का संघ कहा गया है। भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधित प्रावधान है? तो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में जो है इसका प्रावधान दिया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो अनुच्छेद बारह से पैंतीस के अंतर्गत किए गए हैं। नौकरियाँ तथा शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? तो आर्टिकल सोलह जो है करता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता यानी छुआछूत को समाप्त किया गया है? तो अनुच्छेद सत्रह के द्वारा किया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो आर्टिकल सत्तावन करता है। भारत का संविधान स्पष्टतः प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है। यह जो है अनुच्छेद नाइनटीन वन के अ में जो है निहित है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? तो आर्टिकल नाइनटीन वन में दी गई है। मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों को के शोषण से संबंधित है? तो आर्टिकल चौबीस जो है बच्चों के शोषण से संबंधित है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो आर्टिकल 29 में की गई है। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? तो आर्टिकल 32 के अंतर्गत करता है। भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो आर्टिकल 36 से इक्यावन में जो है डीपीएसपी की चर्चा की गई है। भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो आर्टिकल 29 में जो है दिया गया है।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? तो आर्टिकल 40 जो है देता है। बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो आर्टिकल 51 ए में जोड़ा गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? तो आर्टिकल 51 ए में जो है मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, जिसका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के द्वारा करेगा। यह किसके अंतर्गत है? यह आर्टिकल 53 के अंतर्गत कहा गया है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो आर्टिकल 61 में जो है राष्ट्रपति के महाभियोग की चर्चा की गई है। संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? तो आर्टिकल 63 में उपराष्ट्रपति पद के लिए प्रावधान है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रिगण सामूहिक रूप से लोक कल्याण के प्रति उत्तरदायी है? तो आर्टिकल 75। संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? तो आर्टिकल 75 करता है। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो आर्टिकल 76 है। कौन सा अनुच्छेद संसद के दो अधिवेशनों के बीच छह माह के अंतराल की अनिवार्यता का उल्लेख करता है? तो आर्टिकल 85 करता है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो आर्टिकल 85 कर सकता है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया? तो अनुच्छेद 108 के द्वारा किया गया। लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो आर्टिकल 108 में किया गया है। संविधान की किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है? तो अनुच्छेद 123 के अंतर्गत करता है। संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान है? तो आर्टिकल 124 में जो है इसका प्रावधान दिया गया है। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? तो अनुच्छेद 143 के अंतर्गत ले सकता है।
सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनर्वलोकन कर सकता है। यह व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो यह आर्टिकल 137 में दिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबंधक होती होगी? तो आर्टिकल 141 में किया गया है। भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति प्रदान की गई है, जिसका आधार है, तो आर्टिकल 32 में इसकी व्याख्या की गई है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 233 के अंतर्गत किया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधानपालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों या कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करती है? तो अनुच्छेद 245 करता है। किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास है? तो अनुच्छेद 248 के तहत। राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? तो अनुच्छेद दो सौ बावन के अंतर्गत कानून बना सकती है। भारतीय संविधान के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? तो आर्टिकल 249 करता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि निर्माण के करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद दो सौ तिरपन जो है करता है। केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 256 से दो सौ तिरसठ में जो है दिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है? तो 256 के अंतर्गत दे सकती है। अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत किया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 280 के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है, यह बताया है, तो अनुच्छेद 300 क में बताया गया है।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नैसर्गिक न्याय के प्रसिद्ध सिद्धांत सुनवाई के अधिकार का समावेश किया गया है? तो अनुच्छेद 311 में किया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 312 के अंतर्गत किया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान करने किया गया है? तो 311 के अंतर्गत किया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक कल्याण सेवा का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 315 के द्वारा किया गया है। संविधान का अनुच्छेद 312 संबंधित है, तो यह जो है अखिल भारतीय सेवाओं से संबंधित है। संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो अनुच्छेद 320 के अंतर्गत है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 324 किससे संबंधित है? तो यह जो है मुख्य निर्वाचन आयुक्त की शक्तियों एवं कार्य से संबंधित है। लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो अनुच्छेद 331 के अंतर्गत किया गया है। अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो अनुच्छेद 338 एवं 338 ए में किया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? तो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस वन के अंतर्गत किया गया है। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की आख्या प्रदान की गई? तो प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? तो प्रस्तावना पर सबसे अधिक ध्यान दिया था। भारत में जनप्रिय संप्रभुता है क्योंकि भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है इन शब्दों से, हम भारत के लोग। भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? तो यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचन होता है, इसलिए जो है गणतंत्र कहा जाता है। भारत है एक, तो भारत जो है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। धर्मनिरपेक्ष शब्द का अर्थ है, तो इसका अर्थ होता है सभी धर्मों का महत्व स्वीकार करना। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है। गणतंत्र होता है, तो गणतंत्र क्या होता है? राज्य जहाँ पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से न हो वहाँ जो है गणतंत्र होता है। वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? तो समाजवादी और जो है धर्मनिरपेक्ष का किया गया था।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो भारत को जो है एक प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और जो है प्रजातांत्रिक गणराज्य के रूप में घोषित किया गया है। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, तो इसका अर्थ जो है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो लोक कल्याण जो है उद्देशिका में नहीं है। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है, तो कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य जो है कमजोर वर्गों का कल्याण का प्रबंधन करना है। भारत में एक गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि राजाध्यक्ष का चुनाव होता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में किसमें कौन सा क्रम सही है? तो सार्वभौमिक सत्ता संपन्न है, सामाजिक है, धर्मनिरपेक्ष, जन, जनवादी गणतंत्र है, ये ऐसे जो है सही क्रम है। संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द सेकुलर का अर्थ है, तो सेकुलर का अर्थ क्या होता है? सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में लिखित हम भारत के लोग with the people of India से क्या अर्थ निकलता है? तो इससे अर्थ निकलता है संविधान का निर्माण भारत की जनता के द्वारा हुआ है। समाजवाद का अर्थ है, तो समाजवाद का अर्थ क्या होता है? सामाजिक न्याय होता है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? प्रस्तावना को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना प्रारंभ होती है, तो किससे प्रारंभ होती है? हम भारत के लोग शब्दों से प्रारंभ होती है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता? तो चीन की क्रांति 1912 का प्रभाव नहीं झलकता है। मूल भारतीय संविधान के अनुसार भारत एक, तो भारत एक क्या है? प्रभुत्व संपन्न है, लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो प्रस्तावना में देख सकते हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया? तो गुटनिरपेक्ष शब्द को नहीं जोड़ा गया है। भारतीय संविधान में किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया है? तो यह जो है लोकतांत्रिक गणतंत्र को जो है अपनाया है।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? तो यह जो है जनता में निहित होती है। भारत की संप्रभुता, एकता तथा अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने तथा उसकी रक्षा करने का प्रावधान किया गया है तो प्रस्तावना में किया गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी आगे व्याख्या की गई। तो उनकी आगे व्याख्या कैसे की गई है? मूल अधिकार के रूप में और जो है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मूल कर्तव्यों में की गई है। संविधान सभा में प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव में अभिव्यक्ति विचार को भारतीय संविधान के किस भाग में पूर्णतः शामिल किया गया है? तो प्रस्तावना में शामिल किया गया है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना से क्या स्पष्ट नहीं होता? तो संविधान को लागू करने की तिथि स्पष्ट नहीं होती। किन उद्देश्यों को भारतीय संविधान उद्घोषित नहीं करता है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि को नहीं करता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लिखित है? तो भारत और इंडिया जो है लिखा गया है। भारतीय संविधान किसके द्वारा स्वीकृत है? तो भारत की जनता के द्वारा स्वीकृत है। भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की जनता में निहित है। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया। भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूर्ण रूप से तैयार हुआ। भारतीय संविधान कब अंगीकार किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। किस वर्ष भारत एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बना? तो 1950 को बना। अब तक भारत के संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? तो एक बार संशोधन किया जा चुका है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया? तो 1976 में प्रथम संशोधन किया गया। क्वेश्चन हमारा क्या है, 1922 ईस्वी में किसके द्वारा उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छानुसार होगा? तो किसके द्वारा किया गया? महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न हमारा है, 1924 ईस्वी में किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार ने यह मांग की कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए? तो मोतीलाल नेहरू ने जो है मांग की थी।
संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो एम एन रॉय के द्वारा किया गया। संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो जवाहरलाल नेहरू ने मूर्त रूप प्रदान किया। कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? तो 1936 में किया था। 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की। वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी? तो यह क्रिप्स मिशन योजना थी। संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा प्रस्तुत की गई। भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो कैबिनेट मिशन प्लान 1946 था। भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? तो यह कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार गठित की गई। सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहाँ पर हुए अधिवेशन में रखी गई? तो फैजपुर में हुए अधिवेशन में रखी गई। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे? तो 389 सदस्य होने थे। संविधान सभा के विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था। इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए? तो 208 प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए। पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष 1947 में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? तो 299 रह गई। संविधान सभा पुनर्गठित में देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो 70 प्रतिनिधि थे। पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो 229 प्रतिनिधि थे। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? तो 10 लाख व्यक्ति के अनुपात में था। संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? तो संयुक्त प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था। संविधान सभा में किस देसी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो हैदराबाद के नहीं लिए थे।
बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था तो पश्चिम बंगाल से हुआ था। मुस्लिम लीग ने किस कारण संविधान सभा का बहिष्कार किया? तो मुस्लिम लीग ने मुस्लिमों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहते थे। संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि थे तो जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित। भारतीय संविधान निर्मात्री सभा यह जो है प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा परोक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा चुनी गई थी। भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो संविधान सभा ने बनाया। संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए? तो 1946 में संपन्न हुए। भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई? तो 9 दिसंबर 1946 को हुई। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो दिल्ली में जो है प्रथम अधिवेशन हुआ था। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो सच्चिदानंद सिन्हा ने की। संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था तो 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा थे। संविधान सभा के अस्थायी सदस्य कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो बी एन राव को नियुक्त किया गया था। संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी सदस्य कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। कौन संवैधानिक संविधान सभा का सदस्य नहीं था? तो एच एच बेग जो है नहीं थे। संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा में कितनी समितियां नियुक्त की थी? तो तेरह समितियां नियुक्त की थी। संविधान सभा के प्रारूप मसौदा समिति का नियुक्त कब की गई? तो इसकी नियुक्ति जो है 29 अगस्त 1947 को की गई। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे तो बी आर अंबेडकर जी थे। संविधान सभा प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो सात सदस्यों की संख्या थी। कौन संविधान सभा द्वारा गठित प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? तो सरदार पटेल नहीं थे। कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू भी नहीं थे। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखा। संविधान सभा के सभी निर्णय किस पर लिए गए? तो यह जो है सहमति और समायोजना पर लिए गए। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया। भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे।
भारतीय संविधान को अपनाया गया तो संविधान सभा द्वारा अपनाया गया। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था तो 22 जनवरी 1947 को पारित किया गया था। संविधान निर्मात्री सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष थे तो जे बी कृपलानी जो है झंडा समिति के अध्यक्ष थे। राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में ग्रहण किया गया था तो जुलाई 1947 में ग्रहण किया गया था। भारतीय संविधान सभा में भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया तो 22 जुलाई 1947 को किया। संविधान सभा में संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है अंतिम रूप से पारित किया गया। संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? तो 24 जनवरी 1950 को मिली। संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया? तो दो सौ चौरासी लोगों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तो उस समय जो है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? तो दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लगा। किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? तो 26 जनवरी 1950 से। भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाली संविधान सभा के सदस्यों को विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया। भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? तो स्वराज पार्टी ने 1924 में प्रस्तुत किया। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की, तो किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो बी आर अंबेडकर जी को माना जाता है। संविधान पांडुलेखन समिति का कौन सदस्य नहीं था? तो जवाहरलाल नेहरू सदस्य नहीं थे। भारत का संविधान कब लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। 1922 ईस्वी में किसके द्वारा उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छानुसार होगा? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया।